नमस्कार दोस्तों, मैं किरण, मेरे YouTube channel Kiran's kitchen garden में आपका बहुत बहुत स्वागत है।
अभिनंदन। दोस्तों, यहाँ बारह की संख्या में मैंने बैगन के पौधे लगा रखे हैं अपनी छत पर और मैं पाँच दिनों के लिए यहाँ नहीं थी। उस समय में यहाँ White Fly और Green Fly के अटैक हुए हैं। तो ये पत्तियाँ चूसने वाले कीड़े होते हैं और इन्होंने इस तरह से देखिए पत्तियों को येलो कर दिया है, इसके रस चूस लिए हैं जिसकी वजह से ये येलो हो गई है। तो पत्तियों के येलो होने की कई वजह होती है, कई कारण होते हैं, लेकिन इन पत्तियों में फ़िलहाल यही कारण है कि इनमें White Fly के अटैक हुए हैं, Green Fly के अटैक हुए हैं और ये पत्तियों के पीछे इस तरह से बैठती हैं और उनका इस तरह से रस चूसने लगती हैं, जिसकी वजह से ये पीले हो जाते हैं और धूप की रोशनी लेकर भी फिर वो खाना नहीं बना पाते, क्योंकि पत्तियाँ बिल्कुल ही झिल्लीदार हो जाती हैं। ऐसी परिस्थिति में मैं अपने पौधों को बचाने के लिए कुछ खास उपाय करती हूँ और सभी अपने अपने तरीक़ों से अपने पौधों को बचाते हैं, तो मैं भी जो करती हूँ आज मैं वही शेयर करने वाली हूँ आप सबों से। तो सबसे पहले देखिए, जो पत्तियाँ येलो हो गई हैं, जिनका कीड़ों ने रस चूस लिया है, उन्हें मैं हटाती हूँ। इसके जो बड़े-बड़े पत्ते हैं जो पुराने हो गए हैं और पत्तियाँ जिन्हें येलो कर दिया है रस चूस कर, उन्हें मैं पूरी तरह से हटा दूँगी और हटाने के बाद कई और उपाय करूँगी। तो चलिए पहले पत्तियों को हटाते हैं। तो दोस्तों देखिए, बच्चे घर पे नहीं हैं फ़ोन पकड़ने के लिए, तो मैंने फ़ोन रख के पूरी पत्तियों को हटा दिया है, क्योंकि दोनों हाथों से पत्तियों को हटाना पड़ता है, एक हाथ से नहीं हटती है, तो काफ़ी समय लगे और एक एक पत्तियों को छाँट छाँट कर मैंने सभी जो पत्तियां थी येलो वाली सभी को हटा दिया है, तो मुझे काफ़ी समय लग गए। ये सुबह के दस बजे की समय है जब मैंने बैंगन के पौधों की छटाई की है। जितने भी पुराने पत्ते थे, जितने भी येलो पत्तियां थी, सभी को मैंने हटा दिया है और ये पूरी तरह से देखिए इस तरह से हल्की लग रही है और इसमें बहुत अधिक मात्रा में भी फल लगे हुए हैं। तो जितनी छोटी पत्तियां हैं वही बची हुई हैं, बाकी सारी पत्तियों को मैंने हटा दिया है। तो बैंगन के पौधों में मैं अक्सर ही इस तरह के काम करती हूँ। जब पत्तियों में कीड़े लग जाते हैं तो उनके पत्तियों को मैं हटा देती हूँ। तो ये पहला काम मैं करती हूँ और जितने भी काम करने हैं और वो मैं शाम के समय में करूँगी। तो मैंने कितनी पत्तियाँ हटाई हैं वो मैं पहले दिखा देती हूँ। तो दोस्तों, पत्तियों को हटाना ये मेरे लिए सबसे कारगर उपाय लगती है, क्योंकि मैंने अक्सर ही देखा है कि जब ऑर्गेनिक तरीके से Gardening हम करते हैं तो बहुत अधिक मात्रा में जब कीड़े लग जाते हैं तो उनका बचाव करना बहुत ही मुश्किल होता है। और जब पत्तियां इस तरह से कीड़े खा जाते हैं तो झिल्लीदार हो जाती है, फिर वो अगर पौधों में बनी रही तो कोई फ़ायदा नहीं होता है, तो वो खाना नहीं बना पाती पेड़ पौधों के लिए।
तो उसे हटा देना ही मैं उचित समझती हूँ। तो देखिए इतने सारे जो पत्तियों को मैंने निकाला है ये काफ़ी अधिक मात्रा में है और इन्हें मैं कहीं दूर बाहर फेंक दूँगी। और आप देख सकते हो ये कितनी अधिक संख्या में है। तो इतनी सारी पत्तियाँ मैंने बैंगन के पौधों से निकाल दी। अब चलिए दूसरा उपाय बताती हूँ मैं। तो ये शाम के समय है और शाम के समय में देखिए मैं एक स्प्रे बोतल ले रही हूँ और इसमें डाल रही हूँ एक लीटर पानी और मैं बना रही हूँ नीम ऑयल। तो दोस्तों ऑर्गेनिक Gardening में सबसे कारगर सिद्ध होती है नीम ऑयल। अगर आप सही समय पे इसका छिड़काव करते हो तो ये बहुत ही कारगर होती है। तो देखिए थोड़ी सी ले रही हूँ हैंड वाश, आप कोई सी भी ले सकते हो। और एक चम्मच के करीब मैं एक लीटर पानी में हैंड वाश डाल रही हूँ और इसके बाद मैं डालूँगी नीम ऑयल। तो दोस्तों नीम ऑयल आप कहीं से भी मंगा सकते हो, ये हर जगह आजकल उपलब्ध होती है। मैंने सीड शॉप से लिया है और सीड शॉप में ये बहुत ही आसानी से मिल जाती हैं। तो एक चम्मच मैं एक लीटर पानी में नीम ऑयल डाल रही हूँ। नीम ऑयल बनाते समय हमेशा इस बात का ध्यान रहे कि ना अधिक नीम ऑयल की मात्रा होनी चाहिए और ना ही अधिक लिक्विड सोप की मात्रा होनी चाहिए। और अगर आपको लग रही है कि बहुत अधिक डल गई है तो तुरंत ही पौधों को साफ पानी से धो डालिए, वरना पत्तियाँ जो है वो जल जाएंगी। तो दोस्तों देखिए ये मैंने बहुत अच्छे से मिला लिया है सेक करके और ये शाम के समय है जब मैं इसका स्प्रे कर रही हूँ। किसी भी पेस्टिसाइड का इस्तेमाल हमेशा शाम के समय में ही करना चाहिए, चार बजे के बाद। तो ये चार बजे के बाद के समय है जब मैं इसका स्प्रे कर रही हूँ। शाम के समय में स्प्रे करने से बहुत फ़ायदे होते हैं। नीम ऑयल का प्रभाव जो है पूरी रात इसमें बनी रहती है, क्योंकि जो पत्तियों को हम इस तरह से बहुत ही अच्छे से नीम ऑयल से गीला कर रहे हैं तो वो पूरी रात इसमें बनी रहती हैं, वो सूख नहीं पाती और इनमें जो तीखापन है पूरी रात बनी रहती है। तो तीखेपन की वजह से जो White Fly है, Green Fly है, वो इस पर बैठती नहीं है और फिर यहाँ से भाग जाती हैं। बहुत अधिक तो नहीं, लेकिन कुछ संख्या में जो है वो भाग जाती हैं। और अगर हम लगातार इसी प्रकार से हर शाम में इसकी स्प्रे करते रहते हैं तो वो इस पर बैठ नहीं पाते, क्योंकि नीम ऑयल जो है वो काफ़ी कड़वी होती है, तो वो इनका रस नहीं चूस पाती हैं और वो तीन चार दिनों के स्प्रे से ज़्यादातर भाग ही जाती हैं और इस तरह से पेड़ पौधे जो है वो हमारे सुरक्षित हो जाते हैं। तो दोस्तों इसका स्प्रे मैं सिर्फ अभी ऊपर ऊपर से कर रही हूँ क्योंकि मैंने फ़ोन पकड़ा हुआ है, तो इससे जो निचले हिस्से हैं उनमें भी उलट उलट कर अच्छे से इसका स्प्रे करें, क्योंकि कीड़े जो हैं इसके पिछले भाग में ही ज़्यादा बैठती हैं, तो वहाँ स्प्रे अच्छे से करें। पत्तों के ऊपरी हिस्से और पिछले हिस्से में मैंने बहुत ही अच्छे से नीम ऑयल का स्प्रे कर दिया है और इसके बाद भी एक उपाय करने वाली हूँ, तो चलिए वो बताती हूँ। तो देखिए ये है येलो स्ट्रिकी स्ट्रैप।
और ये बहुत ही ज़्यादा चिपचिपी होती है और White Fly और Green Fly के लिए ये बहुत ही कारगर सिद्ध होती है और इसका इस्तेमाल मैं अपने पेड़ पौधों में करती हूँ। तो देखिए ये मैंने सीड शॉप से लिया है। ये ब्लू और येलो में आती है इस तरह से। अब ब्लू कलर वाली सिक्स पीस है और येलो वाली जो है वो टेन पीस है। तो ये वन फिफ्टी की मुझे पड़ी है और इसका इस्तेमाल मैं अपने गार्डन में ज़रूर करती हूँ White Fly और Green Fly के लिए। ये बहुत ही कारगर सिद्ध होती हैं और इसके इस्तेमाल से मैं काफ़ी हद तक White Fly और Green Fly से अपने पौधों को बचा लेती हूँ। तो इसका इस्तेमाल अपने गार्डन में ज़रूर करके देखिए, ये बहुत ही कारगर सिद्ध होती है। तो चलिए मैं बताती हूँ कि इसका इस्तेमाल कैसे करना है। तो देखिए यहाँ दो छेद हैं, या फिर छेद अगर ना हो तो आप इस तरह से छेद बना लीजिए और वायर के सहारे मैंने इसे देखिए बांध दिया है और ले रही हूँ एक लंबी सी लकड़ी और इसे मैंने ग्रो बैग में इस तरह से डाल दिया है और इसमें हुक जैसी बनी हुई है और हुक ना हो तो आप उसे बांध दें ऊपरी भाग में, लेकिन ये पौधों के जो है ऊपर होनी चाहिए। इसकी खूबसूरत येलो कलर बहुत ही आकर्षित होती है। जो उड़ने वाले जितने भी कीड़े होते हैं, जितनी भी White Fly होती है, Green Fly होती है, फल मक्खी होती है, सभी को बहुत ही ज़्यादा आकर्षित करती हैं और इसमें आकर वो चिपक जाती हैं। तो अभी नीम ऑयल का स्प्रे किया है मैंने और ये थोड़ी ही देर में इसमें चिपकना शुरू हो जाएंगे क्योंकि ये बहुत ही ज़्यादा चिपचिपी होती है। तो देखिए मुझे लग रही है कि यहाँ देखिए इस तरह से एक उड़ने वाली जो कीड़े हैं वो आकर इसमें चिपक गई हैं और चिपकना शुरू हो गई है। तो इस तरह से कुछ ही देर में इसमें बहुत सारी जो Green Fly है और White Fly जो है इसमें चिपकना शुरू कर देंगी, क्योंकि अभी मैंने इसमें नीम ऑयल का छिड़काव किया है, उसका असर अभी बहुत तेज़ है, तो वो उस पर बैठेंगी नहीं, ऊपर उड़ती रहेंगी और आकर इसमें चिपकना शुरू हो जाएंगी। तो दो दिनों में ही जो है यहाँ जितने भी उड़ने वाली Green Fly है और White Fly है वो आकर पूरी तरह से इस येलो स्टिकी स्ट्रैप में आकर चिपकने लगेंगी और दो दिनों के बाद मैं इसका आपको रिजल्ट दिखाऊंगी। तो देखिए ये दो दिनों के बाद का रिजल्ट है और दो दिनों में ही देखिए इसमें इस तरह से जितनी भी White Fly है, जितनी भी Green Fly है, वो आकर इसमें पूरी तरह से चिपक गई है। आप देख सकते हो बहुत ही अधिक संख्या में थी। तो देखिए ये आकर इसमें चिपक गई हैं। तो देखिए ये बहुत ही कारगर सिद्ध होती है। ये येलो स्टिकी स्ट्रैप जो है वो उड़ने वाले जितने भी कीड़े होते हैं, जितने भी फल मक्खी होती हैं और जितने भी कीड़े होते हैं उनके लिए देखिए बहुत ही कारगर सिद्ध होती है। तो अपने गार्डन में दोस्तों इसका इस्तेमाल ज़रूर कीजिए। मैं इसका इस्तेमाल हमेशा करती हूँ और मुझे इसके रिज़ल्ट बहुत ही अच्छे मिलते हैं। तो इस प्रकार से अपने बैगन के पौधों को मैं रस चूसने वाले कीड़ों से बचाती हूँ और ये तीन काम मैं ज़रूर करती हूँ। और ये तीन काम करने के बाद जितने भी कीड़े होते हैं, उड़ने वाले कीड़े जो होते हैं, वो आकर इस येलो स्टिकी स्ट्रैप में चिपक जाती हैं या फिर भाग जाती हैं और पौधे जो है वो पूरी तरह से सुरक्षित हो जाते हैं। तो दोस्तों आप भी अपने गार्डन में इस तरह के तीन काम करिए और पौधों को सुरक्षित रखिए इन मक्खियों से। तो इस तरह से सभी काम करने के बाद जो है वो खुद ही भाग जाते हैं सभी तरह के कीड़े।
तो इस तरह से मैं अपने इतने बड़े गार्डन को White Fly और Green Fly से इस तरह से बचाती हूँ। तो आज की वीडियो में बस इतना ही। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें और कमेंट भी करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।